दोस्तों आज फिर से लेकर आया हूं आप लोगों के लिए Gaming News का एक और फ्रेश एपिसोड। मुझे पता है कि मैं काफी लेट हूं Gaming News लेकर आने में, कंसिस्टेंटली नहीं ला पा रहा हूं, लेकिन अब मैं कोशिश करूंगा कि आने वाले टाइम में आपको जितनी भी Gaming News है वो सबसे पहले प्रोवाइड कराता रहूं। तो आज की Gaming News स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले मैं आप लोगों को बताना चाहूंगा डाइंग लाइट 2 गेम के बारे में। आपको पता ही होगा डाइंग लाइट 2 गेम काफी टाइम से डेवलपमेंट में है और बहुत पहले इस गेम को रिलीज किया जाना था, लेकिन ड्यू टू कोविड नाइनटीन इस गेम को भी डिले कर दिया गया था और अब फाइनली 17 मार्च को इसका new trailer and game play reveal किया जाएगा और उसी दिन हमें पता चलेगा कि अब इसकी फाइनली रिलीज डेट क्या है। अगर आपने इसका फर्स्ट पार्ट नहीं खेला है तो मेरी आप लोगों को स्ट्रॉन्गली रिकमेंडेशन है कि आप इस गेम को जरूर खेलिए, क्योंकि एक survival horror action adventure game है जो कि सभी प्लेटफॉर्म पर जनवरी 2015 में रिलीज हुई थी। सेकंड पॉइंट पर हम बात करेंगे क्रैश बैंडिकूट 4 गेम के बारे में, जिसका enhance version already PS5 and Series X के लिए 12 मार्च को रिलीज हो चुका है, लेकिन अब 26 मार्च को इस गेम को पीसी पर भी रिलीज किया जा रहा है। अगर आप चाहते हैं कि मैं 4K graphics के साथ आप लोगों को इसका गेम प्ले प्रोवाइड कराऊं तो मुझे कमेंट करके बता दीजिएगा, तो मैं बहुत जल्द आपको PS5 पर भी इसकी लाइव स्ट्रीमिंग करके दिखा दूंगा। थर्ड पॉइंट पर हम बात करेंगे क्वांटम लीग गेम के बारे में, जो कि एक first person arena shooter game है। अब फाइनली ये गेम पीसी पर 15 अप्रैल को रिलीज हो रही है। गेम का गेम प्ले आप देख सकते हैं, उससे तो मुझे कुछ गेम खास नहीं नजर आ रही, बट जब भी ये गेम रिलीज होगी तो जैसे कि हम हर गेम की लाइव स्ट्रीम करते हैं तो एक बार इस गेम को भी ट्राई करके जरूर देखेंगे। फोर्थ पॉइंट पर दोस्तों मैं बात करना चाहूंगा बियॉन्ड स्टील स्काई गेम के बारे में, जो कि एक एडवेंचर गेम है और इस गेम को ऑलरेडी 2020 में विंडो एंड मैक के लिए रिलीज किया जा चुका है, बट अब इस गेम को कंसोल के लिए भी रिलीज किया जा रहा है, जिसमें mainly PS4 and Xbox One पर आप इस गेम को खेल पाएंगे। बट गेम की रिलीज डेट अभी कंफर्म नहीं है कि इस गेम को कंसोल पर कब रिलीज किया जाएगा। अगर आपने ये गेम पीसी पर खेली है तो मुझे अपना एक्सपीरियंस जरूर शेयर कीजिएगा। फिफ्थ पॉइंट पर दोस्तों मैं बात करूंगा Hood Outlaws and Legends game के बारे में, जो कि एक स्टील्थ एडवेंचर गेम है। इसका first trailer game award show 2020 में रिलीज किया गया था। उस टाइम पर हमें कोई आइडिया नहीं था कि ये गेम कैसी होगी, बट अब इसका गेम प्ले ट्रेलर भी आ चुका है, जिससे हमें पता चलता है कि इस गेम के जो कैरेक्टर हैं वो किस तरह से मूव करेंगे, इसका गेम प्ले मैकेनिक्स कैसा होगा, और इससे देखकर पता चलता है कि एक थर्ड पर्सन गेम है जिसमें हमें अपने कैरेक्टर से स्टील्थ वे में गेम को प्ले करना है। ये गेम वैसे तो इसी साल रिलीज होगी, लेकिन अभी तक नहीं बताया गया कि इसकी एग्जैक्ट रिलीज डेट क्या है। सिक्स पॉइंट पर दोस्तों मैं बात करूंगा वॉच डॉग लीजन के बारे में। वॉच डॉग लीजन आप लोग खेल ही चुके होंगे, सभी गेम लास्ट ईयर रिलीज हुई थी और अब फाइनली इसका ऑनलाइन मोड भी आ चुका है, तो आप अपने दोस्तों के साथ मिलकर इस गेम को ट्राई कर सकते हैं। तो हो सकता है कि आपको काफी अच्छा लगे और मैं भी ट्राई करना चाहता हूं। तो जो लोग मेरे साथ ऑनलाइन मल्टीप्लेयर इस गेम को खेलना चाहते हैं, जिन्होंने परचेज कर रखी है, मुझे कमेंट करके बता दीजिएगा। तो इस बार जब भी मैं लाइव स्ट्रीमिंग करूंगा तो इस गेम को भी जरूर ट्राई करूंगा और देखेंगे इसका ऑनलाइन मोड अदर गेम से कितना बेटर है। और according to Ubisoft in future Watch Dogs के अंदर और भी नए ऑनलाइन मोड दिए जाएंगे, जिस तरह से आप जीटीए में खेलते हैं। सेवन पॉइंट पर दोस्तों मैं बात करना चाहूंगा फोर्टनाइट चैप्टर 2 के नए सीजन के बारे में, जो कि इस बार आएगा न्यू सीजन 6, और उसकी भी रिलीज डेट अभी कंफर्म नहीं की गई है, लेकिन बताया गया है कि ये अपडेट आपको इसी मार्च मंथ में मिल जाएगा। और लास्ट पॉइंट पर दोस्तों मैं बात करना चाहूंगा कि मार्च मंथ में और कौन-कौन सी गेम रिलीज हो रही है जो हमें खेलनी चाहिए। तो मैक्सिमम जितनी भी गेम्स हैं उन्हें रिमास्टर्ड करके ही रिलीज किया जा रहा है PS5 and Series X के लिए, जो already PS4 and Xbox One पर रिलीज हो चुकी हैं।
जिसमें अवेंजर का भी नाम शामिल है। तो इसका भी गेम प्ले मैं आपको जल्दी प्रोवाइड कराऊंगा और देखेंगे कि उसके अंदर क्या है और उसमें एक नया डीएलसी भी आने वाला है। लेकिन इसी के साथ जो सबसे ज्यादा मुझे इंतजार है मार्च मंथ में, तो वो गेम है इट टेक्स टू, जो कि ये कंपनी की गेम है और ये गेम पूरी एक एक्शन एडवेंचर गेम है। तो इस गेम को खेलने के लिए मैं काफी ज्यादा एक्साइटेड हूँ और इस गेम की रिलीज डेट है ट्वेंटी मार्च, जो सभी प्लेटफॉर्म पर एक साथ रिलीज हो जाएगी, लेकिन हम इस गेम को पी एस फाइव पर ही ट्राई करेंगे। तो आप लोगों को कैसा लगा ये gaming news का एपिसोड जल्दी से कमेंट करके बता दीजिए। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई तो इसे लाइक करो, शेयर करो, चैनल को सब्सक्राइब करो। और दोस्तों मैं बताना चाहूंगा कि आजकल मैं गेमिंग चैनल पर उतना एक्टिव नहीं रहता क्योंकि मैं व्लॉगिंग वगैरह में काफी बिजी हूं। तो अगर आप मुझसे डेली कनेक्टेड रहना चाहते हैं और देखना चाहते हैं कि मैं डेली लाइफ में क्या कर रहा हूं, तो आप जाकर मेरे मेन चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं, नमोकार चैनल्स पीवीटी एलटीडी। और अभी रिसेंटली मैं लोहागढ़ फार्म हाउस गया था, तो वहां पर मैंने ढेर सारी मस्ती की, ऊंट राइडिंग की, बहुत सारी चीजें की हैं। तो उस वीडियो का लिंक भी मैं नीचे पिन बटन में दे दूंगा, तो आप जाकर देखिए वो व्लॉग और फिर मुझे कमेंट करके बताइए कि आपको ये चीज कैसी लगी देखने में।